Good evening students, my name is Vikas Kumar और आप लोग देख रहे हैं अपना प्यारा सा ADHYAYANTheEffort YouTube channel. आज जो है हम लोग jssc-JE में जो general engineering paper, अ, कंटिन्यूएशन में है उसका आज हम लोग एक नया टॉपिक जो एसी फंडामेंटल के अंदर हम लोग शुरू किए हैं, तो उसमें एक हम लोग नया टॉपिक शुरू करेंगे, that is RMS value. RMS का फुल फॉर्म होगा रूट मीन स्क्वायर वैल्यू, ठीक है। तो आज हम लोग RMS value डिस्कस करेंगे, किसको कहते हैं RMS value, RMS value, ठीक है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले छोटा सा प्रमोशन, आप लोग में से जो लोग भी नए हैं यूट्यूब पर, इस चैनल पर नए हैं, वो लोग काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ठीक है। कोई तरह का डाउट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। चलिए, तो जो RMS value <clears throat> है यानी कि रूट मीन स्क्वायर वैल्यू, इसका फुल फॉर्म होता है root mean square value. Again हम एक बात बोलेंगे, हम लोग को इसके डेरिवेशन में इंटरेस्ट नहीं है क्योंकि एमसीक्यू है, इसका कोई डेरिवेशन आपसे पूछने वाला नहीं है। आप बस इस वैल्यू का जो डेफिनेशन है उसको एक लेमन लैंग्वेज में समझ लीजिए और RMS value sinusoidal waveform के लिए क्या होता है उसको बस आप जान लीजिए। इतनी ही चीजें जो है आपको काम की है इसके अंदर, ठीक है। तो अगर हम लोग रूट मीन स्क्वायर वैल्यू की बात करें, किसको कहते हैं रूट मीन स्क्वायर वैल्यू, तो देखिए इससे पहले हम लोग एवरेज वैल्यू देखें, उसमें चार्ज का कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस होता है। यहां पर क्या है, सपोज ये एक रेसिस्टेंस है मान लेते हैं, और इसको हम लोग किसी सोर्स के एक क्रॉस अभी कनेक्ट करने वाले हैं। अब इस रेसिस्टेंस के, इस रेसिस्टेंस में जब करंट फ्लो करेगा तो इसमें कितना हीट प्रोड्यूस हो रहा है उसको मेजर करने के लिए हम लोग एक जूल मीटर लगा देंगे, ठीक है। ये बता देगा कि हीट कितना इसके अंदर से प्रोड्यूस हो रहा है, ठीक है। अब हम लोग क्या करने वाले हैं, सबसे पहले हम लोग यहां से एक डीसी सोर्स लगाएंगे, ठीक, जैसे कि हम लोग एवरेज वैल्यू में किए थे। अब हम लोग क्या करने वाले हैं, यहां पर कुछ डीसी करंट फ्लो करवाएंगे।
और देखेंगे कुछ पर्टिकुलर टाइम पीरियड के लिए करवाएँगे, किसी पर्टिकुलर टाइम पीरियड के लिए करवाएँगे और देखेंगे कि क्या हीट उसमें प्रोड्यूस हो रहा है। सपोज एक हाइपोथेटिकली मान रहे हैं कि हम लोग यहाँ से कोई डीसी करंट 2 एम्पियर का फ्लो करवाएँ, सपोज दैट 2 एम्पियर का हम लोग यहाँ से कोई डीसी करंट फ्लो करवाते हैं, ठीक है, कुछ टाइम पीरियड के लिए फ्लो करवाते हैं, मान के चलिए 3 सेकेंड्स के लिए फ्लो करवा रहे हैं, तो हमको यहाँ पर कुछ हीट मिलेगा, ठीक। सपोज दैट हमको जो यहाँ पर हीट मिला वो डीसी जब हम लोग फ्लो करवा रहे थे उस टाइम में हीट कुछ मिल गया, मान लेते हैं 4 जूल का हीट मिला, हम कैलकुलेशन में नहीं जा रहे हैं, हाइपोथेटिकली आपको एक लेमन लैंग्वेज समझा तो आप मान लीजिए कि 4 जूल का हीट आपको मिला, ठीक, कुछ भी वैल्यू हो सकता है, 3 जूल 2 जूल कुछ भी हो सकता है, कैलकुलेशन के बाद वो अनदर चीज है, उसके चक्कर में नहीं पड़ रहे हैं, ठीक। अब क्या है कि हम लोग 2 एम्पियर का डीसी करंट दिए 3 सेकंड के लिए तो कुछ 4 जूल हीट मान लेते हैं मिल गया, ये जो जूल मीटर है इतना हीट आपको मेजर करके दे दिया कि भाई इतना हीट मिल रहा है। अब हम लोग क्या किए कि कोई एसी करंट फ्लो करवाएँगे, तो हम लोग अब यहाँ सर एसी सोर्स लगा देंगे और मान लेते हैं ये जो एसी सोर्स यहाँ पर लगा है ये कुछ करंट फ्लो करवाएँगे इस एसी सोर्स से। अब शर्त बस इतनी है कि ये जो एसी करंट फ्लो करेगा इसको भी 3 सेकेंड के लिए है करवाना है, क्योंकि डीसी को आप 3 सेकेंड के लिए करवाए थे तो इसको भी 3 सेकेंड के लिए ही करवाएँगे, करवाइएगा, ना तो 3 से ज्यादा और ना ही 3 से कम, आपको 3 सेकेंड के लिए यहाँ से एसी करंट फ्लो करवाना है। अगर इतना सेकेंड के लिए कुछ आप एसी करंट फ्लो करवाए, अगर ये भी हीट जो है एसी में कितना देगा, एसी करंट फ्लो करवाने से अगर हीट जो है ये भी अगर 4 जूल दे दिया, अगर दे दिया 4 जूल, तो ये वाला जो डीसी होगा इस एसी का RMS value हो जाएगा। कुछ भी आप यहाँ से हो सकता है 3 एम्पियर का आप एसी करंट फ्लो करवाए 3 सेकेंड के लिए तो 4 जूल हीट मिल गया, तो ये वाला जो 2 एम्पियर है ये इस एसी का क्या हो जाएगा, RMS value हो जाएगा, ठीक है। तो RMS value को अगर डिफाइन करना पड़े, अगर हम लोग इसको डिफाइन करें तो फिर क्या लिखेंगे, RMS value को, जो बात अभी आपको हम बोले इसी बात को अगर आप लिख दीजिएगा तो डेफिनेशन हो जाएगा। When, uh, when a DC current flows, flows for a particular इसको ऐसे लिखेंगे, यहाँ पर एक सर्टेन वर्ड लगा देंगे, when a certain amount of, when a certain amount of DC current flows for a certain time period, period and it produces a certain amount of heat, full stop. If the same amount of heat is produced when a certain AC current, AC current, when a certain AC current flows for the same time period, then that DC is the RMS value of RMS value of this AC. हो गया। क्या बोल रहे हैं? When a certain amount of DC current flows, कोई सर्टेन अमाउंट का डीसी करंट फ्लो किए, हम लोग मान लेते हैं एग्जांपल में 2 एम्पियर का, तो when a certain amount of DC current flows for a certain time period, किसी सर्टेन टाइम पीरियड के लिए आप फ्लो करवाए, and it produces a certain amount of heat, if the same amount of heat, उतना ही heat is produced when the certain AC current flows for the same time period, then that DC is the RMS value of this AC. तब वो जो डीसी होगा इस एसी का RMS value हो जाए। सिंपल सा कहानी है, ठीक है। ये इसका डेफिनेशन है। आप एक दो बार चीजों को हिंदी में बोलिएगा तो आपको ये दिमाग में घुस जाएगा कि आप पहले डीसी करंट फ्लो करवाए कुछ पर्टिकुलर टाइम के लिए, कुछ आपको हीट मिला, अगर उतना ही हीट कोई एसी करंट फ्लो करवाए उतना ही समय के लिए और दे देता है उतना ही हीट, तो वो जो डीसी था इस एसी का RMS value हो जाएगा। सिंपल सा कहानी है, ठीक है। चलिए, तो ये था आपका RMS value का डेफिनेशन, ठीक। अब बार-बार इतना जो एक्सपेरिमेंट है ये तो करके देखेंगे नहीं, तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, कुछ सर्टेन फॉर्मूलाज को निकाल लेते हैं।
ठीक है, आपको बुक में कुछ वेब फॉर्म्स वगैरह भी मिल जाएँगे, ठीक है, देखिए हम उसको समझा देते हैं एक, ठीक है। ऐसा कोई आपका कोई आर्बिट्री आप का वेब फॉर्म है, आप ले लिए, ठीक है। आप क्या कीजिएगा, ये आपका टाइम एक्सिस है और ये आपका मैग्नीट्यूड एक्सिस है। आप क्या किए हैं, <clears throat> इस कर्व को, इस कर्व को आप एन पार्ट्स में स्प्लिट कर लीजिए। ये I one हो गया, ये आई टू हो गया, ये I three हो गया, सो ऑन, यहां तक आप कर लीजिए। तो आप एन पार्ट्स में कर लिए, मान लेते ये I N हो गया, ऐसा मान लेते हैं। हम इसको एन टुकड़े में डिवाइड कर दिए, ठीक है, बराबर बराबर भागों में। यहां से यहां तक का जो आपका टाइम पीरियड था वो टी था। जब एन भाग में काटे तो एक जो समय मिला वो कितना मिला, कैपिटल टी बाई एन। जैसे आपके पास दस आम है और आप पांच लोगों में बांटिएगा तो दस बटा पांच हर एक आदमी को कितने आम मिले, दो आम। तो अगर आपके पास टोटल टी टाइम पीरियड है उसको एन आदमियों में बांट दीजिएगा, एन नंबर से बांट दीजिएगा, तो एक, एक के पास कितना आएगा टाइम का section, T by N amount of time आएगा। तो आपका जो टाइम पीरियड है I one के लिए वो भी टी, टी बाई एन है, आई टू के लिए भी टी बाई एन है, I three के लिए भी टी बाई एन है और I N के लिए भी टी बाई एन है, ठीक है। अब अगर आप हीट निकालिएगा, heat due to I one, तो आपका हीट कितना, फॉर्मूला कितना हो जाएगा, I square R into T होता है। तो आपका कितना हो जाएगा, I one का स्क्वायर, रेसिस्टेंस आर है अभी भी, लेकिन ये कितना देर के लिए ये वाला I one है, तो टी बाई एन, तो ये हो जाएगा टी बाई एन। इस तरह से अगर आप हीट निकालिएगा ड्यू टू I to, तो आपका हो जाएगा I two square R T by N. So on करके अगर आप हीट निकालिएगा ड्यू टू I N, ठीक है, तो आपका ये फॉर्मूला हो जाएगा I N का square R into T by N, ठीक है। अब आप जो है ये जो टोटल करंट है I one, I two, I three, ये सब जितना मिलके हीट प्रोड्यूस करेगा, आप एक इफेक्टिव करंट जो होगा आई इफेक्टिव, इसी को आप क्या किए हैं, एन पार्ट्स में स्प्लिट किए हैं। तो आप एक आई इफेक्टिव की वजह से जो हीट निकालिएगा वो लिख लीजिए, ठीक है, heat due to I effective, वो कितना हो जाएगा, आई इफेक्टिव का square into R into T, क्योंकि आई इफेक्टिव का टाइम पीरियड यहां से यहां तक है, ये पूरा आई इफेक्टिव है, ठीक है, तो हो जाएगा आर इंटू टी। अब ये आई वन के द्वारा हीट है, ये आई टू के द्वारा हीट है, सो ऑन करते ये आई एन के द्वारा हीट है, इन सभी हीट को आप जोड़ दीजिए तो इस हीट के बराबर होना चाहिए। इसका मतलब हो गया आई इफेक्टिव का स्क्वायर आर इंटू टी अगर आप कीजिएगा तो यहां हो जाएगा आई वन का square R T by N plus I two का square R T by N plus so on I N का square R T by N, ऐसे होगा। अब देखिए R T by N, R T by N, R T by N सब में कॉमन है, तो आप निकाल लीजिए यहां से R T by N common निकाल लीजिए, तो अंदर बचेगा I one square plus I two square so on I N square, और इधर क्या है आपका आई इफेक्टिव का स्क्वायर आर टी, ऐसा है। R T R T cancel out हो गया, ठीक है। तो आपको अब इसको यहां लिख देते हैं, मेरे पास नीचे जगह नहीं है, नहीं तो आप यहां अगर हाँ, दिख जाएगा। अगर आप आई इफेक्टिव का स्क्वायर लिखिएगा तो कितना हो जाएगा, I one square plus I two square plus so on I N square divided by N, ऐसा आएगा। अब यहां स्क्वायर है, इसको हटाइएगा, इधर ले जाइएगा तो ये क्या हो जाएगा, रूट। तो ये जो आपका करंट निकला आई इफेक्टिव, यही RMS value है, ये होगा I one square plus I two square plus so on, ये आई वन स्क्वायर है, I one square plus I two square plus so on I N square divide by N, under root में है ये, ठीक है। इस बात का ध्यान दीजिएगा, this is your under root, यहां से ये अंडर रूट है, ठीक है, क्लियर हो गया। तो यही आपका क्या कहलाता है, RMS value कहलाता है, ठीक। तो <clears throat> इसमें जो आप देख रहे हैं ये आपको एक छोटा सा डेरिवेशन था, ठीक। अगर साइनोसोइडल वेव फॉर्म हो, ये तो कोई आर्बिट्री वेव फॉर्म के लिए निकाल लिए, कोई साइनोसोइडल वेव फॉर्म हो तो उसका फिर हम लोग कैसे RMS value निकालते हैं, ठीक है। तो देखिए अलग-अलग का आपको डेरिवेशन करके देखने का कोई मतलब नहीं बनता है। कहीं पर भी आपको अलग-अलग चीजों के लिए, मतलब अलग-अलग, अ, साइन वेव के लिए क्या होगा, तो उसके लिए आपको डेरिवेशन करके देखना, आपको रिजल्ट याद रहना चाहिए। सिंपल सा कहानी है, सिंपल सा जो यहां पर कहानी है वो आपको क्या है कि रिजल्ट याद होना आपके लिए जरूरी है, वही आपको काम आएगा, ठीक है। तो अगर आप RMS value देखिएगा, किसी करंट का अगर आप RMS value निकाल रहे हैं, ठीक है, तो RMS I square RMS होगा। और यहां एक्चुअली क्या होता है, area of the first half cycle of I square, area of the first half cycle of I square divide by length of the first half cycle, ये आप निकालिएगा। ठीक, यहाँ से स्क्वायर हटाइएगा तो ये अंडर रूट में आएगा, ऐसा ये फॉर्मूला होता है। यहाँ देखिएगा ध्यान से, ये आई नहीं है, एवरेज में ये आई था, ये आई स्क्वायर है, ठीक है। तो ऐसे भी RMS value जो होता है आप फुल साइकिल के लिए चाहे तो निकाल सकते हैं, आपको इसमें जीरो नहीं मिलेगा। एवरेज वैल्यू में हाफ साइकिल के लिए ही निकालते हैं, फुल साइकिल के लिए निकाल दीजिए तो एवरेज वैल्यू जीरो आ जाएगा। आरएमएस में नहीं होगा जीरो, क्यों नहीं होगा दिखा देते हैं। मान के चलिए यह साइनोसोइडल वेवफॉर्म है और ये आपका आई का वैल्यू है, ठीक है। ये कोई साइनोसोइडल वेवफॉर्म है, मतलब साइनोसोइडल करंट है, एसी करंट है, ये आई का वैल्यू है। तो आई स्क्वायर कितना हो जाएगा, इसका ऐसे हो जाएगा, ऐसे हो जाएगा, and this one is I square. देख लीजिए ये माइनस है ना, तो माइनस का भी ये, ये प्लस था, ये वाला वेवफॉर्म प्लस था यहाँ से यहाँ तक, तो इसका स्क्वायर किए तो ये आ गया, ठीक। अब ये माइनस में तो इसका भी स्क्वायर किया तो नेगेटिव थोड़ा आएगा, माइनस टू का स्क्वायर प्लस फोर हो जाएगा, तो ये आपको ऊपर जाएगा, ये होगा आई स्क्वायर का मतलब। तो आपको ये वाला एरिया देखना है, ये वाला आपको एरिया देखना है, एरिया अंडर द कर्व जो है ये वाला देखना है। और ये जो length of the first half cycle लिखा गया जीरो से पाई, तो ये आपका लेंथ है, यही देखा गया है, ठीक है। तो अगर हम लोग किसी साइनोसोइडल वेवफॉर्म के लिए, अगर हम लोग किसी साइनोसोइडल वेवफॉर्म के लिए RMS value निकालें, RMS value for sine wave, अगर कोई ऐसा है साइनोसोइडल वेवफॉर्म है उसका RMS value निकालें तो डेरिवेशन करने जो होता है हमको सिर्फ रिजल्ट याद रखना है। आई आरएमएस का जो वैल्यू होगा वो होगा I M by root two, maximum current को रूट टू से डिवाइड कर दीजिए, इतना ही आएगा। अगर वोल्टेज के टर्म में बात कीजिएगा तो वी आर एम एस कितना हो जाएगा, V M by root two, ये वी आर एम एस हो जाएगा। सिंपल सा कहानी है, ठीक है। तो आपको ये फॉर्मूलाज याद रखने हैं, आपसे एग्जाम में जो आपको पूछा जाएगा वो डायरेक्ट ये फॉर्मूला पूछ लेगा, साइनोसोइडल क्वांटिटी का RMS value कितना होगा, तो I R M S is equal to I M by root two, V R M S is equal to V M by root two. आपसे सीधे ये फॉर्मूलाज पूछ लिए जाएँगे। याद रखिएगा किसका होता है ये, तो साइनोसोइडल क्वांटिटी का होता है, याद रखिएगा साइनोसोइडल क्वांटिटी का इतना वैल्यू होता है ना कि आपसे ट्रायंगुलर पूछ लिया है तो आप उसका भी यही बता दे रहे हैं, ठीक है, वो गलत हो जाएगा, ठीक। हाँ, अगर रेक्टिफायर के टर्म में आपसे पूछ रहा है तो हाफ वेव अगर रेक्टिफायर है, ठीक है, अगर आपका हाफ वेव रेक्टिफायर है, हम पहले भी समझाए थे, दो तरह के रेक्टिफायर होंगे, फुल वेव और हाफ वेव। फुल वेव का तो इतना ही होगा, नहीं बदलेगा, ठीक है। हाफ वेव अगर रेक्टिफायर है तब जो है उसका RMS value कितना हो जाएगा, ठीक है। तो हाफ वेव रेक्टिफायर का RMS value, अगर करंट का बात कीजिएगा, I R M S is equal to ये हो जाएगा I am by two, और वोल्टेज के लिए V R M S is equal to V M by two. ये फॉर्मूलाज आप याद रखिएगा। हाफ वेव रेक्टिफायर के लिए आपका कितना हो जाएगा, I am by two और वी एम बाई टू होगा, ठीक है। चलिए, अगर ट्रायंगुलर वेव फॉर्म आ गया, ठीक है, एग्जाम में अगर आपको ट्रायंगुलर वेव फॉर्म दे दिया, ठीक है, अगर आपको एग्जाम में ट्रायंगुलर वेव फॉर्म दे दिया तब क्या होगा? अगर एग्जाम में ट्रायंगुलर वेव फॉर्म का पूछ लिया कि ठीक है RMS value बताइए किसके लिए, ट्रायंगुलर वेव फॉर्म के लिए, तो वहां पर I R M S का जो वैल्यू होता है वो I M by root three होता है, और वी आर एम एस का value V M by root three होता है। याद रखिएगा, आपको बस ये फॉर्मूलाज याद रखना है, ध्यान रखना है, आपको डायरेक्ट ऑब्जेक्टिव में ये क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा, ठीक है, आपसे एमसीक्यू में सीधे ये सवाल पूछ लिए जाएंगे, ठीक है, इनसे ज्यादा कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो ये था आपको RMS value. थोड़ा सा आई होप आपको ये डेफिनेशन क्लियर हुआ होगा, ये जो कुछ फॉर्मूलाज है जो आपको ध्यान में रखने हैं वो क्लियर हो गया होगा, ठीक है। जो बेसिक फॉर्मूला है वो हम समझा दिए कि area of the first half cycle of the I square होता है divide by length of the half cycle या फर्स्ट साइकिल का या जो लेंथ होगा, ठीक है, उसको पाई से डिवाइड, पाई आता है फर्स्ट साइकिल का लेंथ, उतना से आपको डिवाइड कर देना है। क्लियर हो गया। तो ये था आपको RMS value, ठीक है। अब लोग नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में नेक्स्ट टॉपिक को कवर करेंगे। फिर से रिक्वेस्ट है, जो लोग नए हैं काइंडली चैनल सब्सक्राइब करें और कमेंट करें, ठीक है, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, ठीक है। jssc-JE में पढ़ते रहिए। Thank you very much.